वेलकम फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है फिर से एक नए वीडियो और एक नए टॉपिक पर। तो आज की इस वीडियो फ्रेंड्स वाटरिंग पर है कि किस प्रकार से अपने पौधे में खासकर विंटर सीजन में पानी देते वक्त सावधानियाँ बरतनी चाहिए। तो इस वीडियो में तीन इम्पोर्टेंट टिप्स बताऊंगी। अगर आप इस टिप्स को जान लेते हैं या फॉलो करते हैं तो आपके प्लांट कभी भी ओवर वाटरिंग से ख़राब नहीं होंगे। तो चलिए जानते हैं। तो सबसे पहला टिप्स है फ्रेंड्स पॉट सिलेक्शन। आप अपने प्लांट को लगाने के लिए किस तरह के पॉट यूज करते हैं? हम लोग मिट्टी वाले भी पॉट यूज कर लेते हैं, प्लास्टिक वाले भी गमले यूज कर लेते हैं और वेस्ट ऑयल कैन हो या पॉलीथीन बैग हो, कभी-कभी वेस्ट चीज़ों का यूज करके भी अपने प्लांटर बना लेते हैं। तो आप सोच रहे होंगे हम पॉट की बात क्यों कर रहे हैं, ये सबसे बड़ा पॉइंट है, क्योंकि अगर आप अपने पॉट को जान लेते हैं तो कभी भी आपके प्लांट ओवर वाटरिंग से ख़राब नहीं होंगे। तो चलिए मैं एक एक करके सभी पॉट के बारे में बताती हूँ। तो सबसे पहले हम मिट्टी वाले पॉट की बात करेंगे। मिट्टी वाले पॉट में एयर सर्कुलेशन और इवेपोरेशन की क्रिया फास्ट होती है, क्योंकि मिट्टी वाले पॉट में छोटे-छोटे छिद्र होते हैं जिसमें अगर आप वाटरिंग भी कर देते हैं तो हवा के कारण और सूरज की रोशनी के कारण उसमें पानी जल्दी सोखते हैं। मिट्टी वाले पॉट में इवेपोरेशन की क्रिया भी फास्ट होती है और मॉइस्चर भी बने रहते हैं। और दूसरी तरफ हम प्लास्टिक वाले पॉट की बात करें तो इसमें आप देख सकते हैं चारों तरफ से कोई भी छिद्र नहीं होते हैं, यानी कि इसमें इवेपोरेशन की क्रिया यानी बाष्पीकरण की क्रिया थोड़े से कम होते हैं। जो भी पानी सोखते हैं ऊपर के माध्यम से, यानी कि सूरज की रोशनी से इसमें पानी सोखते हैं। तो इसमें आपको ध्यान देनी है, पानी आपको कम से कम देनी है और कोशिश करें इसका ड्रेनेज होल भी आप अच्छा रखें। बाय मिस्टेक आप पानी डाल भी देते हैं तो ड्रेनेज होल से आपके पानी निकल जाए। बिल्कुल प्लास्टिक के गमले की तरह ही पॉली बैग में भी इसी रूल को आपको अपनाना है। पॉली बैग में भी आप देख सकते हैं बिल्कुल छिद्र युक्त रहते हैं, यानी कि इसमें कोई भी छिद्र नहीं होते हैं। तो आपको पानी इसमें बहुत ही कम मात्रा में डालें और जब भी आप पानी डालते हैं दोबारा से तो उसके पानी को हमेशा चेक करके ही पानी डालें।
चाहे ऑयल केन वाले डब्बे हो, चाहे पॉली बैग वाले डब्बे हो, या किसी भी प्रकार का वेस्ट मटेरियल से बने हुए पॉली बैग हो। तो हमेशा और कोशिश करें पॉली बैग चाहे ऑयल केन वाले डब्बे का ड्रेनेज होल आप अच्छा रखें। तो सॉइल को हम चेक किस प्रकार से कर सकते हैं, तो चलिए जानते हैं आगे की वीडियो में। तो ये मेरा दूसरा पॉइंट है सॉइल को चेक करना। जब भी हम पानी डालते हैं, चाहे प्लास्टिक वाले पॉट हो, चाहे मिट्टी वाले पॉट हो या वेस्ट मटेरियल से बने हुए पॉट हो, तो उसमें पानी को आपको सबसे पहले सॉइल में फिंगर डाल के पानी को चेक करना है। तो ऊपर के लेयर अगर आपके भींगे हो तो आप समझ ले कि आपके सॉइल में पानी की आवश्यकता नहीं है, या फिर किसी भी कड़े चीज़ का यूज कर सकते हैं, कैंची या फिर चाकू। अगर उसमें हम सॉइल में कड़े चीज़ को डालते हैं या चाकू को डालते हैं, अगर मिट्टी आपके चाकू पर लगे हो तो समझ ले कि आपके पानी अभी नीचे तक गमले में है, तो उस समय आप पानी ना डालें। तो जब भी आप पानी डालें, सॉइल को चेक करके ही पानी डालने की कोशिश करें। ये सबसे बड़ा पॉइंट है, खासकर विंटर सीजन में। और तीसरा जो पॉइंट है फ्रेंड्स, पानी देने का समय। आप किस टाइम में विंटर में पानी दें। समर सीजन में या तो हम अर्ली मॉर्निंग में पानी देते थे या फिर इवनिंग में, लेकिन विंटर में आपको ना अर्ली मॉर्निंग में देना है ना इवनिंग में देना है। तो किस टाइम में पानी दे, तो ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है। तो विंटर में फ्रेंड्स जब भी आप पानी अपने प्लांट में देते हैं तो कोशिश करें सूरज निकलने के बाद, यानी कि 9-10 के करीब आप अपने प्लांट में पानी दे सकते हैं और कम मात्रा में ही पानी डालें। और जिस दिन आप फर्टिलाइज़र का यूज़ करते हैं या फिर लिक्विड फर्टिलाइज़र का यूज़ करते हैं तो उस दिन आप वाटरिंग ना करें, क्योंकि लिक्विड फर्टिलाइज़र में भी ऑलरेडी वाटरिंग रहते हैं, पानी रहते हैं। तो इन बातों को ध्यान देना बहुत ही ज़रूरी है, खासकर विंटर सीजन में। तो फ्रेंड्स ये कुछ इम्पोर्टेंट टिप्स हैं। अगर आप इस टिप्स को फॉलो करते हैं तो कभी भी आपके प्लांट ओवर वाटरिंग से ख़राब नहीं होंगे और आपके प्लांट हेल्दी और स्वस्थ ग्रोथ करेंगे।